राधे राधे एवरीवन, आप सभी को मकर संक्रांति की ढेरों शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, मकर संक्रांति को हम खिचड़ी पर्व के रूप में भी मनाते हैं और इस दिन खिचड़ी का दान बहुत ही विशेष रूप से किया जाता है। इस दिन खिचड़ी दान करने का अनंत गुना फल हमें प्राप्त होता है। घर में ये अन्न धन की बरकत लाता है। खिचड़ी आप कच्ची भी दान कर सकते हैं या फिर खिचड़ी बना करके आप उसे भी दान कर सकते हैं। खिचड़ी का भंडारा आदि भी आप कर सकते हैं। तो इसी के साथ में देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि खिचड़ी हमें किस तरीके से दान करनी होती है, कैसे आप गुप्त दान कर सकते हैं। तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार जितना चाहें उतना आप दान कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम चावल ले लेंगे और देखिए, चावल हमें साबुत लेने हैं, अच्छी क्वालिटी के लेने हैं। जैसे चावल हम खुद खाते हैं ना, वैसे ही क्वालिटी के हमें चावल लेने हैं। साथ में हम दाल लेंगे। तो हमने यहाँ पर प्लेट में थोड़े चावल लिए हैं, दाल ली है। दाल देखिए, आप यहाँ पर मूंग की जो हरी वाली दाल होती है वो भी ले सकते हैं या फिर काली दाल। शनि भगवान को प्रसन्न करने के लिए आप काली दाल का भी आज के दिन दान कर सकते हैं। उड़द की जो दाल होती है वो ले सकते हैं। तो ऐसे हम हाथ में दाल लेकर के मिक्स कर देंगे खिचड़ी के अंदर। आप चाहें तो अलग-अलग एक कटोरी में दाल और प्लेट में चावल लेकर के अलग-अलग भी दान कर सकते हैं या फिर इस तरीके से मिक्स करके भी आप खिचड़ी दान कर सकते हैं। देखिए, मकर संक्रांति को उत्तरायण भी कहा जाता है। इस दिन सूर्य भगवान उत्तरायण होते हैं। बहुत ही विशेष दिन होता है। स्नान दान का ये दिन माना जाता है। तो सुबह सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में स्नान किया जाता है। हो सके तो यानी कि जो नॉर्मल पानी आता है ठंडे जल से आप स्नान करें। हो सके तो किसी पवित्र नदी सरोवर में जाकर के स्नान करें, नहीं तो घर के ही जल में आप गंगा जल मिला लें। विशेष रूप से सुबह सुबह आप स्नान करें, यानी कि सूर्य उदय होने से पहले हमें स्नान करना होता है। और उसके बाद में आप सूर्य को अर्घ्य अवश्य दें, सूर्य भगवान का पूजन करें। तो यहाँ पर खिचड़ी पूजा करने के बाद हमें निकालनी होती है। तो ऐसे आप खिचड़ी का मिक्सचर बना लें। खिचड़ी के देखिए, खिचड़ी के अंदर जो भी चीज़ें डलती हैं ना, जैसे कि नमक है, वो भी हमें ज़रूर दान करना होता है। अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप चाहें तो थोड़ा सा नमक भी आप दे सकते हैं या फिर पूरा पैकेट भी आप दान कर सकते हैं। उसी के साथ में घी का भी दान ज़रूर किया जाता है, क्योंकि खिचड़ी में देखिए घी डाला जाता है। तो आप यहाँ पर घी भी अवश्य दान करें अपनी सामर्थ्य के अनुसार। देखिए, चाहे तो आप पैकेट भी दान कर सकते हैं घी का, या फिर ऐसे थोड़ा सा कटोरी में निकाल करके भी आप घी दान कर सकते हैं। आप थोड़ा सा यहाँ पे तिल भी ले सकते हैं। तिल गुड़ का भी आज के दिन विशेष रूप से दान किया जाता है। सफ़ेद रंग के या काले रंग के तिल, आप दोनों में से कोई भी एक तिल आप दान कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम गुड़ और तिल भी ले लेंगे। आप गुड़ और तिल से बनी हुई मिठाई का भी दान कर सकते हैं, जैसे कि रेवड़ी होती है वो भी दान कर सकते हैं। इस तरीके की चाहे तो गज्जक भी दान कर सकते हैं। तो जैसी चीज़ें हम स्वयं प्रयोग में लाते हैं वैसी ही हमें दान करनी होती है। मूंगफली का, रेवड़ी का भी दान आज के दिन ज़रूर किया जाता है, तो उसे भी हम प्लेट में रख लेंगे।
और इसी के साथ में मौसमी ऋतु ऋतु फल जो होते हैं ना, सब्जियां होती हैं, वो भी यहाँ पर आप ज़रूर दान करें। साथ में एक लड्डू बनाया जाता है तिल और गुड़ से मिला करके, इसके अंदर आप एक रुपये का सिक्का रखें। इसे लक्ष्मी का गुप्त दान कहा जाता है। इस लड्डू को आप खिचड़ी के अंदर छिपा करके दें। साथ में कुछ ना कुछ दक्षिणा अवश्य रखें। जो भी हमारा दान होता है ना, उसको संपूर्ण करने के लिए हमें यहाँ पर दक्षिणा अवश्य रूप से रखनी चाहिए। लक्ष्मी का गुप्त दान करने के लिए जब आप लड्डू रखें ना, तो लड्डू को आप फॉइल के अंदर ज़रूर पैक कर लें, नहीं तो लड्डू के ऊपर जो चावल हैं और दाल है वो चिपक जाती हैं। तो अब हमें दान कैसे मिनसना है, हाथ में थोड़ा सा जल लेकर के ऐसे हम क्लॉकवाइज घुमा देते हैं। आप दो बार पांच बार ऐसे घुमा करके आप ऐसे चुचकार लें, तो ये संकल्प होता है। इसके बाद में इसे आप किसी भी ज़रूरतमंद को आस पड़ोस में दान कर सकते हैं। मंदिर में जा कर के भी आप इसे दान कर सकते हैं। जो भी हमारा दान होता है ना, यदि हम किसी ज़रूरतमंद को दान करते हैं तो वो हमें ज़्यादा पुण्य देता है। तो देखिए, खिचड़ी के अंदर आप थोड़े से तिल भी डाल करके दान कर सकते हैं। काले से थोड़े तिल डाल दें, इससे बहुत ही अच्छा रहता है। इस तरीके से यदि आप तिल डाल देते हैं खिचड़ी के अंदर। साथ में आप जो मौसमी फल और सब्जियां होती हैं ना, वो भी ज़रूर दान करें। सब्जियों में आप जो भी खिचड़ी के अंदर सब्जियां हम आलू, मटर, टमाटर, गाजर, गोभी जो भी हम डालते हैं ना, वो भी आप दान कर सकते हैं। प्याज लहसुन का दान हमें भूले से भी नहीं करना है, क्योंकि कुछ लोग प्याज लहसुन खिचड़ी में डालते हैं। तो जो भी चीज़ें शुद्ध सात्विक होती हैं ना, उन्हें हमें दान करना होता है। तो ऐसे हमें मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी का दान करना होता है। अभी इसकी जो क्वांटिटी है आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार बढ़ा या घटा सकते हैं, जितना भी चाहें आप उतना दान कर सकते हैं। तो आने वाली मकर संक्रांति पर आप भी ऐसे खिचड़ी का दान अवश्य करें अपनी सामर्थ्य के अनुसार। मकर संक्रांति पर चौदह वस्तुओं का दान कैसे किया जाता है, सौ सेरी का नियम कैसे लिया जाता है, इसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पे आ चुका है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी जरूर देखना। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कॉमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखें।